Hello everyone, my name is Dr. Madhukar Trivedi. I am consultant neurologist at Manipal Hospital, Ghaziabad. In this video, we will discuss about migraine. First of all, we will discuss migraine क्या है, what is migraine. Migraine एक स्पेशल टाइप का हेडेक होता है जो brain में एबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल हाइपर सेंसिटिविटी या brain में होने वाले ब्लड फ्लो के फ्लक्चुएशंस की वजह से होता है। अब how to identify migraine, यानी Migraine के लक्षण क्या हैं। Migraine के लक्षणों की अगर हम बात करें तो इसमें आ, सबसे जो मेन जो सिम्टम है या लक्षण है वो है हेडेक। हेडेक you हो सकता है आपको सर के एक हिस्से में हो, जो हम बहुत कॉमनली देखते हैं। इसके अलावा कभी-कभी कुछ-कुछ लोगों को सर के आगे के हिस्से में हेडेक होना, सर के बीच में हेडेक होना या सर के सिर्फ पिछले हिस्से में हेडेक होना, ये भी Migraine का लक्षण हो सकता है। कुछ पेशेंट्स में हम देखते हैं कि Migraine शुरू सर के एक हिस्से से होता है और फिर बढ़कर शरीर के सर के दोनों हिस्सों में होने लग जाता है। सरदर्द के अलावा Migraine के जो काफ़ी कॉमन Symptoms हैं वो हम देखते हैं कि सरदर्द के साथ साथ पेशेंट को जी मिचलाना, जिसे हम कहते हैं nausea, vomiting vomiting like tendency, चक्कर आना, कभी-कभी गर्दन में दर्द, हाथों पैरों में दर्द, थकान, इरिटेशन, लाइट और साउंड से सेंसिटिविटी। सो ये सारे Symptoms हम कई बार देखते हैं कि या इनमें से कोई एक सिम्टम ऐसा होता है कि Migraine के साथ पेशेंट्स को आ सकता है। तो यदि आपको या आप किसी, आपके किसी जानकार को इस तरीके के कुछ Symptoms हैं, हेडेक या उनसे जुड़े हुए इस तरीके के लक्षण हैं, तो ये ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने नियर बाय neurologist से जल्द से जल्द कंसल्ट करें ताकि Migraine का हम प्रॉपर डायग्नोसिस बना पाएँ और उसके अकॉर्डिंग हम उसका इलाज कर पाएँ। इसमें यह समझना बहुत ज़रूरी है कि Migraine का डायग्नोसिस जो है लक्षणों के आधार पर ही किया जाता है। Migraine यूजुअली किसी भी तरीके के brain के स्कैन या और खून की जांचों में निकल कर नहीं आता है, तो आपका डॉक्टर आपके Symptoms के आधार पर ही आपका Migraine का डायग्नोसिस बनाएंगे और उसी के आधार पर उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे। हाँ, कुछ लोगों में ऐसा होता है कि हमें कुछ रेड फ्लैग साइंस मिलते हैं, तब हम brain का स्कैन या कुछ अन्य जांचें सजेस्ट करते हैं, अदरवाइज हम इसे क्लिनिकल बेसिस पर ही डायग्नोस करते हैं। Migraine की अगर ट्रीटमेंट की हम बात करें तो इसमें बेसिकली तीन चीजें हमें ध्यान रखना होता है। बेसिकली तीन पार्ट्स होते हैं। First is lifestyle changes, second is acute attack of migraine का ट्रीटमेंट और third is anti migraine medications. Lifestyle changes में जिन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है वो सबसे इंपॉर्टेंट उनमें से है प्रॉपर स्लीप, रेगुलर नींद लेना, हमें अपने रूटीन को बिगड़ने नहीं देना है, जैसे कि हम आ, ऐसा नहीं करना है कि किसी दिन हम जल्दी सो रहे हैं, किसी दिन लेट सो रहे हैं। हमारा उठने का और सोने का टाइम फिक्स रहे, हमारी दिनचर्या या शेड्यूल में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस ना आए। इसके अलावा हमें स्ट्रेस से बचना है, फिजिकल एक्टिविटी पे ध्यान देना है और किसी तरीके का स्ट्रेसर है तो उसे हमें नेचुरल वे से, जैसे कि योगा, मेडिटेशन, इनके थ्रू उसे कंट्रोल करने की कोशिश करना है। काफ़ी लोगों में हम देखते हैं कि इन बेसिक लाइफस्टाइल चेंजेस से ही Migraine के अटैक्स जो हैं काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। पर इसके अलावा यदि आपको इंटरमिटेंटली हेडेक्स हो रहे हैं तो हमें सेकेंड ट्रीटमेंट मोडेलिटी पर जाना पड़ता है, जिसे हम एक्यूट ट्रीटमेंट ऑफ Migraine या बेसिकली पेन किलर मेडिसिन जो Migraine में स्पेशली यूज की जाती हैं वो हम यूज कर सकते हैं। पेन किलर जो आपको अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लेनी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो Migraine में हमें ध्यान रखना वो ये है कि पेन किलर मेडिसिन को सरदर्द की शुरुआत में ही ले लें। कई बार हम इंतजार करते हैं, वेट करते हैं कि सरदर्द जब बढ़ेगा तब देखेंगे, हेडेक का पीक आने का वेट करते हैं और होता यह है कि हेडेक जब बढ़ जाता है तब ये कोई भी मेडिसिन उस पर पूरी तरह से काम नहीं करती। तो पेन किलर अगर आप ले रहे हैं तो सरदर्द की स्टार्टिंग में ही ले लें। कई लोगों में हम देखते हैं कि लाइफस्टाइल चेंजेस और इंटरमिटेंट पेन किलर मेडिसिन के बाद भी Migraine का अटैक्स कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं। अगर इन जनरल हम मानते हैं कि अगर आपको महीने में चार बार या उससे ज़्यादा Migraine के अटैक्स आ रहे हैं तब हमें कुछ रेगुलर medications रखनी होती हैं, जिसे हम एंटी Migraine medications या Migraine प्रोफाइलैक्सिस medications भी कहते हैं। ये medications रेगुलर खाई जाने वाली मेडिसिन्स होती हैं जिन्हें आपको अपने डॉक्टर या neurologist की सलाह में रहते हुए लेना है। तो 90% केसेस में हम देखते हैं कि काफ़ी हद तक हम इन बेसिक treatments के आधार पर ही Migraine को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर आपको या आपके परिवार में किसी को भी इस तरीके के लक्षण हैं तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें ताकि इसका सही समय पर और सही तरीके से इलाज हो पाए। धन्यवाद।